बच्चों के कोविड संक्रमित होने एवं तीसरी लहर में बच्चों में संक्रमण बढ़ने की आशंका से प्रशासन अलर्ट हो गया है। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्था एम्स में बच्चों के लिए 200 बेड तैयार करने की पहल आरंभ हो गई है। यहाँ आईसीयू व एनआईसीयू भी रहेगा। इसके साथ ही हालात से निपटने के लिए टास्क फोर्स का गठन भी किया गया है, जिसमें बाल रोग विशेषज्ञ भी शामिल है।
विभागीय आयुक्त डॉक्टर संजीव कुमार ने आज यह जानकारी दी है। वे कोविड के तीसरी लहर एवं बच्चों के कोविड संक्रमित होने की आशंका के मद्देनजर हुई बैठक में बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि टास्क फोर्स बच्चों के उपचार के लिए प्रोटोकॉल एवं डॉक्टरों को प्रशिक्षित करने के उद्देश्य से गठित की गई है। बैठक में मनरेगा आयुक्त अंकित गोयल, कोविड टास्क फोर्स के प्रमुख डॉक्टर मिलिंद भ्रुंचुडी, डॉक्टर प्रकाश देव, स्वास्थ्य उप संचालक डॉक्टर संजय जायसवाल, मेडिकल कॉलेज के डीन डॉक्टर सुधीर गुप्ता, मेयो के डीन डॉक्टर अजय केवलिया, एम्स के doctor Manish Rikiriwal, doctor Deepti Jain, doctor Vinita Jain, doctor Dev Pujari, doctor Kush Jhunjhunwala, doctor Meenakshi Girish, doctor Satish Dev Pujari, doctor Ravindra Savarkar, doctor Nirmal Jaiswal, doctor Ravishankar Dhakate, doctor Pankaj Agarwal, doctor Rajesh Gosavi, doctor Ram Dudhe और डॉक्टर ओम धाबड़ मौजूद थे। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।